सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 14 डिस्कस कर रहे हैं। class 8 की worksheet है, विषय विज्ञान है। 2 सितंबर 2021 की worksheet है। छात्र अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों पदार्थ, धातु व अधातु। हमारे आसपास बहुत सारे पदार्थ पाए जाते हैं। यदि हम इन पदार्थों को धातु व अधातु में अलग करने के लिए कहें तो आप क्या कह-, करेंगे? शायद जो वस्तुएं ठोस व चमकदार होती हैं उन्हें आप धातु कहेंगे। आज हम पदार्थों के दिखावट और कठोरता के आधार पर दो वर्गों में वर्गीकृत करेंगे जिन्हें धातु और अधातु कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम धातुओं के भौतिक गुण पढ़ते हैं।
पहला है कठोरता। अधिकांश धातुएं कठोर होती हैं। सोडियम व पोटेशियम धातुएं बहुत मुलायम होती हैं जिनको चाकू से काटा जा सकता है। दूसरा है तन्यता। धातुओं का वह गुण है जिससे उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है, तन्यता कहलाता है। उदाहरण कॉपर, लोहा और एल-, एल्यूमिनियम आदि। नंबर थ्री है ठोस अवस्था। मरकरी को छोड़कर अधिकांश धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में होती हैं। मरकरी कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है जिसका उपयोग थर्मामीटर में किया जाता है। चौथा है आघात वर्धनीयता। इसे समझने के लिए क्रियाकलाप करते हैं। सामग्री लेनी है आपको लोहे की कील, एल्यूमिनियम तार, कॉपर तार, कोयला, पेंसिल का सिक्का, कार्बन छड़, हथौड़ी। इसे बहुत सावधानी से करें या अपने पापा, बड़े भाई या बहन की मदद लें। इन सभी सामग्री को इकट्ठा करें और इन्हें एक एक कर हथौड़ी से पीटें। पीटने पर जो आपने पाया उस आधार पर तालिका पूर्ण कीजिए। तो बच्चों आपको क्या करना है, ये पदार्थ लेने, ठीक है, और आपको ये बताना है क्या ये टुकड़ों में टूट गया या ये चपटा हो गया। जैसे लोहे की कील तो चपटी हो जाएगी, कोयला टुकड़ों में टूट जाएगा, ठीक है, एल्यूमिनियम का तार क्या होगा, वो भी चपटा हो जाएगा, ठीक है, कॉपर का तार भी चपटा हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपको ये पता करना है, ठीक है, आपको करके देखना है ये। अब आगे हम पढ़ते हैं। धातुओं का वह गुण है जिससे उन्हें पीटकर शीट में परिवर्तित किया जा सकता है, आघात वर्धनीयता कहलाता है। अतः हम कह सकते हैं कि धातुएं कठोर, चमकीली, तन्य व आघातवर्धनीय होती हैं।
धातुओं के कुछ उदाहरण iron, copper, aluminium, calcium, magnesium इत्यादि, सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस अधातुओं के कुछ उदाहरण हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तो हम दे देते हैं। पहला क्वेश्चन है बच्चों, दो धातुओं के नाम लिखिए जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है। तो हम इनके नाम लिख देंगे यहाँ पर। क्या नाम है? सोडियम व पोटेशियम। ठीक है, आंसर नंबर वन में आप लिख देंगे सोडियम व पोटेशियम। क्वेश्चन नंबर टू है, एक धातु का नाम बताइए जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो आप लिख देंगे मरकरी। ठीक है, ये रहा मरकरी। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, तन्यता किसे कहते हैं? आप किस धातु के तार बनवाना पसंद करेंगे? तो पहले हम देख लेते हैं आंसर नंबर थ्री में तन्यता किसे कहते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर दिया हुआ है हमें तन्यता, तो हम यहाँ से लिखेंगे तन्यता डालकर हेडिंग। धातुओं का वह गुण है जिससे उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया परिवर्तित किया जा सकता है, तन्यता कहलाता है। बस आप इतना ही लिख देना। अगर आप उदाहरण देना चाहें तो आप उदाहरण दे सकते हैं। उदाहरण कॉपर जिसे तांबा भी कहते हैं, लोहा और एल्यूमिनियम आदि। ठीक है, आप इतना लिख दीजिए। चलिए थ्री, ठीक है, उदाहरण भी बता दीजिए। अब क्या करना है, अब एक एग्जाम्पल भी देना है इसमें आपको। आप किस धातु के तार बनवाना पसंद करेंगे, तो हमने यहाँ लिख दिया कॉपर। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फोर है, दो धातुओं के नाम लिखिए जो आसानी से आघातवर्धनीय हो सकती हैं। तो दो धातुओं के नाम लिख दिए हमने, कॉपर और एल्यूमिनियम। ठीक है, ये आंसर नंबर फोर है, कॉपर और एल्यूमिनियम। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, एल्यूमिनियम धातु के कोई एक उपयोग लिखिए। तो हम एक उपयोग लिख देंगे तार बनाने में। ठीक है, इसका उपयोग तार बनाने में किया जाता है। आप ये भी लिख सकते हैं। तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.